नमस्कार, Sell it Well India के स्पेशल एपिसोड में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे टेली-कॉलिंग, ये क्यों इंपॉर्टेंट है और टेली-कॉलिंग हमारे लिए क्या दरवाजे खोल सकती है, कैसे करनी है टेली-कॉलिंग। सबसे पहले बात करते हैं, टेली-कॉलिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नंबर वन, इसका फायदा क्या है कि आपका ये पर्सनल कनेक्शन बनाता है। आज की इस दुनिया में जहां सोशल मीडिया से लोग ओवरलोडेड हैं, ईमेल, व्हाट्सएप वगैरह वगैरह, टेली-कॉलिंग तुरंत आपका पर्सनल कनेक्शन बना देता है। आपकी आवाज से, आपकी एनर्जी से लोग इमीडिएटली कनेक्ट हो जाते हैं। Number two, real time interaction आप कर सकते हो, यानी कि जो उनके दिमाग में चल रहा है, जो भी चल रहा है, आप डायरेक्टली रिस्पॉन्स ले सकते हो। आपको बहुत सारा वेट करने की जरूरत नहीं है। अपनी मीटिंग फिक्स कर सकते हो। एक घंटे की टेली-कॉलिंग में आप पूरे वीक का मीटिंग कर सकते हो। डायरेक्ट कम्युनिकेशन कर सकते हो। कस्टमर को कई बार बड़े कंफ्यूजन होते हैं, आपको भी होते हैं। जब आप टेली-कॉलिंग करते हो तो वो डायरेक्ट कंफ्यूजन्स को आप दूर कर सकते हो, डाउट्स को दूर कर सकते हो और डायरेक्टली आपको बेनिफिट होगा। नंबर फोर, एफिशिएंसी। टेली-कॉलिंग आराम से कहीं भी एसी में अपने रूम में बैठकर कर सकते हो और इसमें बहुत बढ़िया रिजल्ट आपको मिलेगा कि एक घंटे के अंदर ही यह आपका टेली-कॉलिंग में बहुत अच्छी मीटिंग्स फिक्स हो गई। तो जैसे कि आपने देखा, टेली-कॉलिंग के बहुत सारे फायदे हैं। नाउ आप बात करते हैं कि टेली-कॉलिंग कैसे की जाती है। दोस्तों, टेली-कॉलिंग कोई स्क्रिप्ट के बारे में नहीं है, कोई मंत्र नहीं है जो सफल हो जाएगा। Telecalling is all about how good your mood is, कितने प्रिपेयर्ड आप हो, कितना होमवर्क आप कर सकते हो प्रोफाइल जिस पे कॉल कर रहे हो उससे पहले। अगर लीड पे कॉल कर रहे हो तो कॉल थोड़ा अलग होगा, डेटा पे कर रहे हो तो अलग होगा, डॉक्टर को कर रहे हो तो अलग होगा, लॉयर को कर रहे हो तो अलग होगा, बिजनेसमैन को अलग, और ये स्क्रिप्ट अलग नहीं होती, बस थोड़ा सा आपको ट्वीक करना है। So please do not ask script, please prepare your own script. अब ओपनिंग कैसी होनी चाहिए? आपकी ओपनिंग एंगेजिंग होनी चाहिए, थोड़ी डिफरेंट होनी चाहिए, टेलीकॉलर जैसा साउंड नहीं होना चाहिए, डिस्कशन के लिए इनविटेशन होना चाहिए। जैसे नमस्कार, मैं Yogendra Malik बोल रहा हूं, फाइनेंशियल एडवाइजर, जिसको रिटायरमेंट डॉक्टर के नाम से भी जाना जाता है। मुझे आपकी प्रोफाइल बहुत बढ़िया लगी, मुझे लगा हम दोनों को बात करनी चाहिए, क्या बात कर सकते हैं? अब आपने इस ओपनिंग को देखा, यहां पर मैं टेलीकॉलर जैसा साउंड नहीं किया, मैंने रिटायरमेंट डॉक्टर का बात किया, प्रोफाइल का एप्रिसिएशन दिया। अब क्वेश्चन के साथ एंगेज कर सकते हैं। देखिए, मैं एक रिटायरमेंट डॉक्टर हूं, बहुत सारे लोगों के लिए रिटायरमेंट का ब्लूप्रिंट बनाता हूं, तो मैं जानना चाहता था क्या आपने अपनी रिटायरमेंट की सफलता के लिए कोई ब्लूप्रिंट बनाया है? तो अब आपने इनवाइट किया कि वो रिटायरमेंट के ऊपर डिस्कशन करें। अब ध्यान से सुनते रहिए, वो बोल रहे हैं, नोट करते रहिए और अब सॉल्यूशन प्रेजेंट करिए। जैसा कि मैं देख पा रहा हूं, अगर मैं आपसे मिलकर रिटायरमेंट सक्सेस ब्लूप्रिंट अपना शेयर करूं तो हम दोनों के लिए काफी बेनिफिशियल हो सकता है। क्या आप अपनी रिटायरमेंट जैसे महत्वपूर्ण टॉपिक के लिए 20 से 30 मिनट निकाल सकते हैं? अब आपने कॉल टू एक्शन के लिए यानी कि मीटिंग फिक्स कर लिया और now you are done. Simple telecalling, not to tell about product, just to tell about discussion point, retirement success blueprint. इसी तरह से आप बना सकते हो चाइल्ड एजुकेशन सक्सेस ब्लूप्रिंट।
Tele-calling आपके लिए अपॉइंटमेंट फिक्स करता है, यानी कि आपकी सेलिंग साइकिल का बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेप है। इससे भी एक और इंपॉर्टेंट स्टेप है, वो है लीड्स लेना। बट टेली-कॉलिंग अगर नहीं आता वो लीड्स व्यर्थ हैं। बहुत सारे लोगों को लीड्स आती है बट टेली-कॉलिंग नहीं आता तो वो लीड्स व्यर्थ चली जाती हैं। टेली-कॉलिंग आपके लिए वो प्यार के दरवाजे खोलता है जो आप कस्टमर को देना चाहते हैं, और ये प्यार सफल तब होगा जब कस्टमर ट्रांजैक्शन करेगा। So now what are you waiting for? Pick up the phone and start doing tele-calling. All the very best.